Hello Everyone, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग thimble की वैरायटी के बारे में जानेंगे। इससे पहले मैं अपना एक thimble के ऊपर कि thimble क्या होता है इससे रिलेटेड मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ, तो आप जाके उसको पहले देख लें, उसके बाद यहाँ पर आकर कंटिन्यू करें, क्योंकि हमारा सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि thimble एक्चुअली होता क्या है, इसका बेनिफिट क्या है, इसका यूज़ क्या है। इससे पहले हमें पता होना इन सब चीज़ का ज़्यादा ज़रूरी है। फिर उसके बाद हम इसकी वैरायटी के बारे में जानेंगे कि ये कितने टाइप्स के थिम्बल्स होते हैं और उनका क्या-क्या इस्तेमाल होता है, वो दिखने में कैसे होते हैं, इन सब के बीच में डिफरेंस क्या है। तो आइए जानते हैं कि हम इसका उपयोग किस तरीके से कर सकते हैं और डिफरेंस क्या-क्या होंगे हमारे हर एक thimble के बीच में। क्योंकि हर, अगर हम हर एक thimble के बारे में जानेंगे तो हमें इतना भी पता होना चाहिए कि हमारे वर्क के अकॉर्डिंग कौन सा thimble हमें मैच करता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को हर एक thimble के बारे में बताऊंगी कि उसका क्या यूज़ होता है और क्या-क्या डिफरेंस होता है हर एक thimble के बीच में। तो आइए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Thimble, there are six types of thimbles. ये जो थिम्बल्स होते हैं ये हमारे सिक्स प्रकार के होते हैं, मतलब कई सारे प्रकार के होते हैं। और इनकी दिखने में कैसे होते हैं, इनका मीनिंग क्या है और वर्क क्या है, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग जानते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आता है thimble वो आता है हमारा fingershield, जिसको हम फिंगर स्टॉल, fingerguard और fingerprotector भी बोलते हैं। Also known as finger stalls, finger guard और fingerprotector. इसको हम फिंगर स्टॉल, गार्ड और प्रोटेक्टर भी बोलते हैं। जैसे कि हमारा प्रोटेक्टर होता है, कोई गार्ड होता है, जैसे स्क्रीन गार्ड होते हैं, यानी गार्ड का मतलब यानी कि जो हमारे किस जिस भी चीज़ के ऊपर हम उस गार्ड को प्लेस करना है उस चीज़ को प्रोटेक्ट करके रखता है, उस चीज़ को बचा के रखता है, तो वो चीज़ है, इसलिए इसका नाम fingershield रखा गया। fingerguard और fingerprotector भी हम इसको बोल सकते हैं। They are made from a ring with a long shield attached it. तो ये हमारी, अ, एक रिंग की तरह बनी होती है, जैसे कि आप पिक्चर में देख भी सकते हैं। ये एक रिंग की तरह बनी होती है और इसमें एक तरफ शील्ड होती है। ये पूरा ऑल ओवर कवर नहीं होता और थिम्बल्स की तरह, एक नॉर्मल sewingthimble की तरह इसमें सिर्फ एक ही और एक पूरी दीवार सी होती है और बाकी दूसरी तरफ इसको, अ, अकॉर्डिंग टू फिंगर मेजरमेंट करने की, चेंजेस करने के लिए, अ, दिया होता है।
जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि हमारा इस साइड जहाँ से हमें प्रोटेक्ट करना है अपनी फिंगर को, उस तरफ हम इसको मूव कर सकते हैं, इसको घुमा सकते हैं। जैसे हम अपने रिंग को कर लेते हैं, जहाँ, जहाँ पर स्टोन होता है, जहाँ पर उसका फेस होता है, उसको सामने की ओर दिखा देते हैं और जो उसका बैक साइड होता है वो पाम की ओर। इसी प्रकार हमारी इसमें भी होता है, ये भी हमारी रिंग काइंड ऑफ ही होती है, लेकिन ये टिप पर लगाई जाती है। ये नहीं कि आप इसको, जो आपकी पूरी फिंगर है उसमें बीच में आप पहन रहे हो, नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ टिप पर लगाई जाती है, right. Uh, they often have a crown or a partial crown but are open down one side, one long side. तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसमें एक साइड से इसको ओपन करने का और टाइट करने का है। जैसे किसी की फिंगर मोटी है और या पतली है तो वो और टाइट कर सकता है, मोटी है तो उसको लूज़ करके उसको अपनी फिंगर के अकॉर्डिंग, अपनी फिंगर टिप के अकॉर्डिंग इसका साइज़ मेज़र कर सकता है। जैसे हर एक का साइज़ इक्वल नहीं होता, इसी प्रकार इसका जो, इसका जो इन्वेंशन है, इसकी जो, जो इसको बनाया गया है, इसको जो स्टाइल किया गया है वो इस प्रकार किया गया है कि हर एक को फिट हो जाए, अपने अकॉर्डिंग वो इसको मेज़र कर ले, अपने अकॉर्डिंग इसका जो साइज़ है उसको चेंज कर ले और इसको अपने अकॉर्डिंग इसको पहन ले और इजीली वर्क कर सकता है। तो इसमें हमारी एक साइड तो लॉन्ग होता है और एक साइड शॉर्ट होता है, जो कि साइज़ चेंज करने के लिए काम आता है। तो ये है हमारी fingershield, जिसमें एक साइड शील्ड लगी होती है और एक साइड साइज़ चेंज करने के लिए होता है। सेकंड आता है हमारा quilter's thimble. Quilter thimble जैसे कि आप क्रिकेट में देखते हैं, शील्ड वगैरह वियर करके रखते हैं, नीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए वियर करके रखते हैं। तो ये कुछ एक टाइप की या ना तो ये प्रॉपर फैब्रिक होता है और ना ही ये प्रॉपर बुकरम टाइप का कुछ होता है। ये अलग ही leather काइंड ऑफ की एक मटेरियल होता है जो कि प्रोटेक्ट करता है किसी भी एरिया को जहाँ पर इसको पहना जाता है। A form of sheath thimble made of two pieces of leather that cover a finger. ये हमारा leather का बना होता है जो कि आपके फिंगर को कवर करता है। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, इसमें इधर की साइड लास्टिक है और ये आपकी शील्ड हो गई जो कि इसको प्रोटेक्ट करके रखती है। Often there is a piece of metal or coin sewn into one side of the sheath that is used to push the needle through numerous layers of cloth associated with a quilt of same some form. तो ये कुछ फॉर्म का बना होता है, इसमें फॉर्म भी होती है और इसमें leather भी लगी होती है। जैसे कि आप ऊपर की साइड देख सकते हो, इसमें leather है और अंदर की साइड I think finger को प्रोटेक्ट करने के लिए इसमें फॉर्म लगाया जाता है।
तो कि ये कि एक क्विल्ट टाइप का होता है और ये अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखता है। इसमें जो पीस होता है, often there is a piece of metal और कॉइन, एक तरीके का पीस मेटल का और कॉइन का मेटल होता है, इसमें मटेरियल होता है अंदर की साइड जो कि लगा होता है, जिसकी मदद से हम नीडल को पुश कर सकते हैं अपने क्लोथ पे यूज़ करने के लिए, स्टिच करने के लिए उसको हम प्रेशराइज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आती है हमारी थर्ड thimble रिंग। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि ये एक प्रकार की रिंग होती है जो कि फिंगर में पहनी जाती है। ये आपकी जो कप वगैरह होते हैं उनसे ठीक लगती है मुझे ये। क्यों? क्योंकि इसमें जो कप होते हैं, जो आपके फिंगर कप थे, उसमें क्या होता है, पूरी की पूरी फिंगर जो है वो कवर हो जाती है, इतनी फिंगर। लेकिन इसमें क्या होता है कि आप इसको यहाँ से अपनी जिस भी तरीके से आपको मूव करना है आप मूव कर सकते हो, और फिर जब आपको स्टिच करनी स्टार्ट करनी है तो आप इस एरिया में उसको फैब्रिक को रख के स्टिच कर सकते हो, तो आपकी फिंगर भी प्रोटेक्ट हो जाएगी। A ring form with no crown, it is similar to a tailor's thimble but only about 1 centimeter in depth. ये सिर्फ और सिर्फ एक सेंटीमीटर की होती है, इसकी जो विड्थ होती है वो सिर्फ और सिर्फ एक सेंटीमीटर की होती है, इसमें सिर्फ इतना ही फ़र्क होता है। और इसको हम tailorsthimble भी बोलते हैं, जो कि जिसमें कोई क्राउन नहीं होता, ओनली सिर्फ और सिर्फ एक रिंग होती है जिसकी विड्थ सिर्फ और सिर्फ वन सेंटीमीटर होती है। इसका एक लॉस होता है कि इसको एडजस्ट नहीं किया जा सकता, इसको अपनी फिंगर के अकॉर्डिंग ही हमें परचेज़ करना होता है। नेक्स्ट आता है हमारा sewingthimble, जिसको हम नॉर्मल thimble भी बोलते हैं, जो कि नॉर्मली सभी उपयोग करते हैं। The the normal thimbles with a crown sides and since the eighteenth century a rim around its lower edge. ये हमारी नॉर्मल thimble होती है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। आ, मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि हमारी जो नॉर्मल thimble होती है उसमें क्या होता है कि ऊपर की साइड से ये कवर रहती है, यानी कि ये सिर्फ इसमें एक साइड से ओपन रहता है जिसमें हमारी फिंगर जाती है। ये हमारी फिंगर को तीनों साइड से कवर कर देती है। मैं चारों साइड से नहीं, तीनों साइड से कवर कर देती है, क्योंकि एक साइड से तो फिंगर ही होती है, फिंगर है ये, और फिंगर को हमारी इस तरीके से ये कवर कर देती है।
इसको एटीन्थ सेंचुरी में इन्वेंट किया गया था। ये इससे पहले एक और इन्वेंशन हो चुका था thimble का, देन आफ्टर इसका इन्वेंशन किया गया था। तो ये है हमारी सबसे नॉर्मल thimble जो कि नॉर्मली सब लोग यूज़ करते हैं, इसलिए इसको SEWING THIMBLE और नॉर्मल thimble भी बोला जाता है। इसमें क्राउन होता है, यानी कि ये वाला जो एरिया होता है इसको हम क्राउन बोलते हैं, इसमें ये क्राउन होता है और इसकी मदद से हमारी फिंगर प्रोटेक्ट रहती है। जितने भी एरिया में इसकी विड्थ काफ़ी अच्छी खासी होती है जो कि हमारे फिंगर को, अ, प्रोटेक्ट करके रखती है। ये अराउंड एक इंच की होती है, वन इंच की होती है, जो कि, अ, वन इंच तक का हमारा जो फिंगर का साइज़ है उसको कवर कर लेती है। देन सिक्स पॉइंट आता है हमारा TAILOR'S THIMBLE, जो कि टेलर उपयोग करते हैं। इससे पहले भी हमने रिंग फिंगर जो पढ़ी थी उसको भी हम टेलर फिंगर बोल, टेलर, अ, thimble बोलते हैं और इसको भी हम टेलर thimble बोलते हैं, क्योंकि ये दो ऐसी वेरिएशन है जो हर जगह पर अवेलेबल हो जाती हैं और सबके पास मिल जाती हैं। ज़्यादातर टेलर्स ही इसको उपयोग करते हैं। हालांकि जो छोटे-मोटे, अ, विलेजेस और टाउन्स होते हैं उन जगह पर इनको उपयोग नहीं किया जाता इतना। जो, अ, बाहर के लोग होते हैं, ज-, थोड़ा अपग्रेड जो लोग होते हैं, अ, बुटीक वाले होते हैं, वो इस ची-, इन सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं। One ended thimbles used by tailors to allow them to manipulate the cloth they are sewing. तो ये जो है वो टेलर्स अलाउ, वो टेलर्स जो हैं, अ, इसका उपयोग करते हैं सिलाई करते टाइम। इसमें क्या होता है, जब आप देख रहे होंगे कि हमारा SEWING THIMBLE और TAILOR'S THIMBLE दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर हैं देखने में। आप लोगों को सिमिलर लग रहे होंगे पर ये सिमिलर नहीं होते हैं। जो हमारा SEWING THIMBLE होता है इसमें ऊपर की साइड से एक रिम लगी होती है जो कि आपकी जो thimble है उसको कवर करके रखती है, एक कप काइंड ऑफ इसको बना देती है। ये इस टाइप की ओपन होती है, कटोरी बाउल टाइप का होता है, कप टाइप का होता है, यानी कि नीचे से इसमें क्लोजिंग रहती है। लेकिन जो आपका TAILOR'S THIMBLE होता है इसमें कोई क्लोजिंग नहीं रहती है, इसमें यहाँ पर ओपनिंग रहती है, आपकी फिंगर जो है वो पार हो जाती है, जैसे आपका रिंग thimble होता है। रिंग thimble में डिफरेंस क्या होता है, वो सिर्फ और सिर्फ वन सेंटीमीटर का होता है, लेकिन ये अराउंड वन इंचेस का होता है। सिर्फ दोनों में इस चीज़ का डिफरेंस होता है। और ये थोड़ा जो हमारा SEWING THIMBLE होती है उस प्रकार की दिखने में होती है, इसमें क्राउन होता है, नॉर्मल, अ, अ, स्पेस बनी होती है, जगह जगह होल्स बने होते हैं। तो ये हमारी TAILOR'S THIMBLE होती है जो कि उंगली से पार हो जाती है। तब हम जब हम नीडल वगैरह, अ, हाथ में लेते हैं, हम स्विंग करते हैं तो हमें इजी रहता है उन सब चीज़ को करने में। तो दोनों को I hope आप दोनों को तो I hope इन दोनों में आपको डिफरेंस समझ आ गया होगा कि दोनों में क्या डिफरेंस है sewingthimble और tailorsthimble और थर्ड रिंग thimble में भी। तो आपको इन सब इन सब में डिफरेंस समझ आ गया होगा। ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं लेकिन अपने वर्क के अकॉर्डिंग हम इनको परचेज करते हैं। Then last आता है हमारा थम्बलेट्स। थम्बलेट्स सबसे यूनिक और डिफरेंट काइंड ऑफ thimble होता है। इसका यूजेस भी काफ़ी सारे होते हैं, जैसे हम इसको स्विंग करते टाइम भी उपयोग कर सकते हैं, हम स्टडी कर रहे हैं तो हमें पेज पलटने में भी ये काम आता है, क्योंकि ये रबड़ का होता है तो जल्दी पेज को कैच करता है और इजीली हम पेजेस को भी पलट सकते हैं। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, इसमें इसके चारों ओर नुकीले दांत से निकले हुए हैं इस टाइप के, तो ये हमें मदद करता है हर एक तरीके से। They are used by people handling documents etcetera to protect the fingers against continuous wear. तो ये जो thumblette है, इसको हम, ये सबसे डिफरेंट नेम है इसका thumblette. तो ये जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको हैंडल करने में भी, जैसे अभी मैं बता रही हूँ, पलटने वलटने में काफ़ी दिक्कत रहती है, तो उस चीज़ में भी बड़ा काम आता है। To protect the finger against continuous wear, और आपकी फिंगर को भी प्रोटेक्ट करता है। This form is not normally used for sewing but may be sold in the same category as sewing thimbles. ये एक प्रॉपर स्विंग में नहीं आता है, लेकिन ये लुक लाइक thimble होता है, तो इसलिए इसका उपयोग sewingthimble में भी किया जा सकता है। लेकिन ये डॉक्यूमेंट्स को हैंडल करने में, पेज पलटने में, इस टाइप के वर्क में इसका ज़्यादा उपयोग किया जाता है। लेकिन आप इसको एज आ thimble भी उपयोग कर सकते हैं, एज अ fingerprotector भी इसको उपयोग कर सकते हैं। तो इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं और ये सबसे डिफरेंट thimble है। तो आप लोगों के जो डिफरेंट थिम्बल्स हैं वो यहीं पर एंड होते हैं। I hope कि आपको ये सेवन सिक्स टाइप के जो थिम्बल्स हैं वो सब समझ में आ गए होंगे। तो कौन-कौन से thimble हमने पढ़े? Thimblettes, tailor's thimble, sewingthimble, thumb ring, quilter's thimble और लास्ट fingershield. तो ये कुछ सिक्स टाइप के थिम्बल्स हम लोगों ने पढ़े हैं जो कि डिफरेंट हैं, एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट हैं, थोड़े बहुत सिमिलर हैं लेकिन उनमें भी अच्छा खासा डिफरेंस है जो कि आपको समझ में इजीली आ जाएगा।
सो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी insta आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे इजीली पूछ सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे इजीली पूछ सकते हैं। सो थैंक यू. आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.